अब हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक को जानेंगे जो इसके आगे आने वाले प्रश्नों में जिनकी हमको कैलकुलेशन करनी होगी, और वो है साझेदारों की संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी। क्या होता है कि जैसे अभी हमने देखा कि जब कोई साझेदार फर्म से निवृत्त होता है या उसकी मृत्यु हो जाती है तो उनके हिस्से की जो राशि होती है वो फर्म को उनको देनी होती है। लेकिन दोनों दशाएँ हमने देखी कि कई बार अगर फर्म के पास उतनी राशि है तो उसको एक मुश्त दे दिया जाता है और कई बार किस्तों में दिया जाता है या वार्षिकी आधार पर हम पेमेंट करते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि ये जो अमाउंट होती है, ड्यू अमाउंट जो होती है साझेदारों को, वो इतनी बड़ी राशि होती है कि अचानक से अगर किसी साझेदार की मृत्यु हो जाए या कोई साझेदार निवृत्त होकर जाना चाहे तो उस राशि का भुगतान कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है फर्म के लिए। अब ऐसी दशा में क्या होता है कि इस तरह की दशाओं से बचने के लिए, हानियों से बचने के लिए फर्म अपने सभी साझेदारों की एक संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी लेकर रखती है। तो संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी जो होती है उसके आधार पर जो अचानक से इस तरह का जो संकट उत्पन्न होता है उसको हल तो किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पर जब हम इसकी प्रविष्टि करते हैं तो हमको दो बिंदुओं को ध्यान में रखना होता है। पहला ये कि जो संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी ली गई है उस पर जो व्यय किया जा रहा है प्रीमियम पर, आ, क्या वो व्यापारिक व्यय है, और दूसरा कि क्या वो पूंजीगत व्यय है, क्योंकि दोनों ही दशाओं में जब हम जनरल एंट्री पास करेंगे तो वो अलग-अलग होगी। तो आइए संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी की इन दोनों दशाओं में किस प्रकार हम प्रश्नों को, का, को हल करते हैं उसके बारे में देखते हैं।
स्नेहा, संध्या एवं जागृति तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में लाभ विभाजन करते हैं। 31 दिसंबर 2016 को उनकी पूंजी क्रमशः 2400, 1250 और 750 है। 28 फरवरी 2017 को स्नेहा की मृत्यु हो गई और उनकी आ, उनका पूंजी खाता तैयार करना है। आ, पहला एडजस्टमेंट है, फर्म में साझेदारों की सत्ताईस सौ रुपये की संयुक्त बीमा पॉलिसी है। पूंजी पर पाँच प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से ब्याज दिए हैं। स्नेहा की मृत्यु तिथि तक का उसका आहरण तीन सौ रुपये है। ख्याति का पिछले तीन वर्षों के औसत लाभ के दुगने के बराबर गणना की जाएगी। पिछले तीन वर्षों का कुल लाभ तिरसठ सौ रुपये था। चालू वर्ष के लिए स्नेहा के लाभ का भाग पिछले तीन वर्षों के औसत लाभ के अनुसार निकाला जाएगा। स्नेहा के प्रतिनिधि को दी जाने वाली राशि की गणना कीजिए। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी थी वो सत्ताईस सौ रुपए की थी। तो सबसे पहले हम इसमें से स्नेहा की मृत्यु हुई है तो स्नेहा के भाग को हमको इसमें से अलग कर देना है। तो यहाँ हम अनुपात जो दिया गया है प्रश्न में उसके आधार पर हम देख रहे हैं कि स्नेहा का जो भाग है तीन अनुपात दो अनुपात एक के हिसाब से वो तीन बटे छह है। तो इस पूरी सत्ताईस सौ रुपए में से हम स्नेहा के भाग को अलग कर लेंगे, यानी सबसे पहले हम सत्ताईस सौ गुणित तीन बटे छह करके तेरह सौ पचास रुपए जो है वो स्नेहा का भाग हम अलग कर लेंगे।
अब क्योंकि हमको इसकी जो पूंजी है उस पर हमको ब्याज देना है, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि स्नेहा की जो पूंजी है वो चौबीस सौ रुपए है और क्योंकि एडजस्टमेंट में दिया गया है कि पूंजी पर पाँच प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से ब्याज देय है। और यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि जो खाते हैं वो 31 दिसंबर को बंद होते हैं। इसका मतलब ये है कि कैलेंडर वर्ष से ये बिज़नेस ये चलाते हैं। कैलेंडर वर्ष मतलब एक जनवरी को ये अपने खाते खोलते हैं और 31 दिसंबर को बंद करते हैं। तो इस हिसाब से ये माना जाएगा कि स्नेहा फर्म में दो महीने रही, क्योंकि 28 फरवरी को उसकी मृत्यु हो गई, यानी कि दो माह तक वो फर्म में रही, जनवरी और फरवरी। तो चौबीस सौ रुपए का पाँच प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से दो माह का जब हम पूंजी पर ब्याज कैलकुलेट करेंगे तो हम देखते हैं कि बीस रुपए उसकी पूंजी पर ब्याज यहाँ पर आता है। तीसरा एक कैलकुलेशन हमको करना होगा कि जो प्रॉफिट है उसमें स्नेहा का जो हिस्सा है उसको हमको निकालना होगा। यहाँ पर एक पॉइंट जो दिया गया है उसमें लिखा हुआ है कि पिछले तीन वर्ष का जो कुल लाभ था वो तिरसठ सौ रुपए था। तो तिरसठ सौ रुपए को जब सभी साझेदारों में बांटेंगे, यहाँ पर हम तीन भागों में जब इसको बांटेंगे तो इक्कीस सौ रुपए की राशि आएगी एक साल की। अब तिरसठ सौ जो है वो तीन वर्ष का प्रॉफिट है, तो हमको सिर्फ़ एक वर्ष का प्रॉफिट यहाँ पर कैलकुलेट करना है। तो तिरसठ सौ में से अगर हम एक वर्ष का प्रॉफिट अलग कर ले, तिरसठ सौ डिवाइडेड बाई थ्री करके, तो इक्कीस सौ रुपए जो है वो एक वर्ष का प्रॉफिट आएगा। अब देखते हैं कि इसमें जो मृत साझेदार है स्नेहा जो है उसका हिस्सा क्या है। तो ये हम देखते हैं कि स्नेहा का जो हिस्सा है वो इक्कीस सौ का तीन बटे छह है, और क्योंकि ये एक साल का प्रॉफिट है और स्नेहा फर्म में सिर्फ़ दो महीने रही है, तो यहाँ पर हम इसका दो महीने का प्रॉफिट निकाल लेंगे, यानी इक्कीस सौ का तीन बटे छह दो माह का निकालेंगे तो एक सौ पचहत्तर रुपए उसके हिस्से के लाभ की गणना यहाँ पर हमने की। अब यहाँ पर हम ख्याति कैलकुलेट करेंगे तो हम देखेंगे कि जो औसत लाभ था, कुल लाभ जो था वो यहाँ पर दिया गया है कि तीन वर्षों का कुल लाभ तिरसठ सौ रुपए है, और यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया है कि ख्याति को पिछले तीन वर्षों के औसत लाभ के दुगने के बराबर कैलकुलेट करेंगे। तो क्योंकि ये तीन वर्षों का औसत लाभ है तो पहले तिरसठ सौ को हम तीन से डिवाइड कर देंगे और उसके बाद दुगने के बराबर है इसलिए हम इसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये बयालीस सौ रुपए जो है वो कुल ख्याति आती है फर्म की। अब इस कुल ख्याति में से हम स्नेहा का हिस्सा अलग कर लेंगे, तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि स्नेहा का हिस्सा जो है वो तीन बटे छह है, तो बयालीस सौ रुपए फर्म की कुल ख्याति में से जब हम स्नेहा का हिस्सा तीन बटे छह अलग कर लेंगे तो उसका हिस्सा आएगा इक्कीस सौ रुपए। अब सारी कैलकुलेशन यहाँ पे हमने कर ली है। अब हमको बनाना है स्नेहा का कैपिटल अकाउंट, क्योंकि स्नेहा जो है मृत साझेदार है, सिर्फ उसके लिए हम यहाँ पर कैपिटल अकाउंट बनाएँगे, ये ज्ञात करने के लिए कि उसके हिस्से में क्या ड्यू आते हैं और उसके जो उसका जो उत्तराधिकारी है उसको कितनी राशि का हमको भुगतान करना है, या फिर हो सकता है कि लाना भी हो। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि क्रेडिट साइड में सबसे पहले हमने बैलेंस लिखा जो यहाँ पर हमें दी गई थी स्नेहा के हिस्से की बैलेंस चौबीस सौ रुपए।
उसके बाद हमने देखा कि उसके हिस्से के कैपिटल, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल था, वो हम यहाँ पर क्रेडिट साइड में लिख लेंगे ट्वेंटी रुपीज। उसके बाद हम प्रॉफिट एंड लॉस में उसका हिस्सा देख रहे हैं, हमने कैलकुलेट किया था 175, वो हम क्रेडिट साइड में लिख लेंगे। फिर गुडविल में हमने उसका हिस्सा देखा 2100 था, ये हम उसका हिस्सा यहाँ पर लिख लेंगे। और जॉइंट लाइफ पॉलिसी में हमने देखा कि स्नेहा का हिस्सा था 1350, वो हम यहाँ पे क्रेडिट साइड में लिख लेंगे। तो कुल मिलाकर छह हजार पैंतालीस रुपए जो है वो स्नेहा का की जो जमा राशि है वो है। इसमें से एक आहरण है तीन सौ रुपए का, उसको हम माइनस कर देंगे, यानी कि हम उसको स्नेहा के कैपिटल अकाउंट के डेबिट में लिखेंगे टू ड्रॉइंग, और तीन सौ रुपए उसमें से हम माइनस कर देंगे छह हजार पैंतालीस में से, तो जो बैलेंस बचेगा पांच हजार सात सौ पैंतालीस, ये हम स्नेहा का जो उत्तराधिकारी है उसको ये देय राशि की गणना हम यहाँ पर हमने की है जो पांच हजार सात सौ पैंतालीस रुपए होगी।
तो आपने देखा कि संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी की कंडीशन में अलग-अलग दिशाओं में हम इसकी अलग-अलग एंट्री पास करते हैं।